हेलो दोस्तों, how are you? क्या हाल चाल है आपके? लाजवाब फर्स्ट क्लास बजट हमारा, यूनियन बजट हमारा लोकसभा इलेक्शन के बाद पेश हो गया ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई को। और ऑब्वियसली एक मिडिल क्लास को एक income tax वाले डिपार्टमेंट में अच्छी खासी उम्मीदें थी कि हमें हो सकता है बहुत सारे बेनिफिट्स देखने को मिले हमारे income tax को बचाने के लिए डिडक्शंस के रूप में, बट यूजुअली ऐसा कुछ ज़्यादा देखने को नहीं मिला। हाँ, हमारे स्लैब रेट्स जो हैं और कैपिटल गेन जो है उसको लेकर काफ़ी सारे चेंजेस करे हैं। तो आइए इस वीडियो में फटाफट से हमारा जो सारा का सारा कंटेंट है आसानी से समझ लेते हैं कि यूजुअली डायरेक्ट tax के अंदर कौन-कौन से चेंजेस हुए हैं जो हमारी इनकम की कंप्यूटेशन पर या हमारे income tax पर असर डालेंगे। तो चलिए कंटेंट की शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों ऑलरेडी हम जानते हैं कि हमारे income tax की कैलकुलेशन को लेकर करंटली हम दो अलग-अलग स्लैब रेट्स को, रिजिम्स को फॉलो कर रहे हैं। एक है हमारा ओल्ड tax वाला जो ढाई लाख वाला है, जीरो से ढाई लाख, ढाई लाख से पांच लाख, और दूसरा है हमारा ऑल्टरनेटिव tax regime या new tax regime भी उसको हम कह सकते हैं, जो तीन लाख वाला है, जीरो से थ्री लाख, थ्री लाख टू सिक्स लाख, जिसमें आपका डिस्काउंटेड tax रेट जो है एप्लीकेबल होता है। ओके, और ये चॉइस दी जाती है, आप दोनों में से कोई भी फॉलो कर सकते हो। इस वाले पर्टिकुलर बजट में जो स्पीच में साफ-साफ पता चला है कि गवर्नमेंट जो है नए tax regime को, ऑल्टरनेटिव tax regime को प्रॉपरली प्रमोट कर रही है, क्योंकि साफ-साफ ये कह दिया गया कि ओल्ड tax regime में कोई भी चेंजेस नहीं है, वो एज it is आपके कंटिन्यू होंगे, फॉरवर्ड होंगे। जो भी चेंजेस आए हैं वो ऑब्वियसली सिर्फ ऑल्टरनेटिव tax regime के अंदर आए हैं। साथ ही ये, ये एक तरह से पेशकश भी करी गई है, सफाई भी दी गई है कि जो हमारा नया tax regime है उसके हिसाब से corporate tax, overall corporate tax का 58% वहां से आ रहा है। इंडिविजुअल जो अपने टैक्सेस फाइल कर रहे हैं, two third of the total filing नए tax regime के हिसाब से हो रही है। तो कहने का मतलब लोगों का जो झुकाव है वो new tax regime की तरफ ज्यादा देखने को मिल रहा है। और ये चीज बड़ी एक मतलब एक चर्चा का विषय आजकल हो गया है कि ओल्ड tax regime का ढाई लाख वाले का क्या फ्यूचर होने वाला है। डिडक्शंस जो हम अपनी इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, tax बचाते हैं, अपनी एफडीज वगैरह कराते हैं, उनका आने वाले टाइम में डिडक्शन के रूप में बेनिफिट मिलेगा भी या नहीं मिलेगा, ये एक बहुत ही चर्चा का विषय आने वाले ईयर्स में होने वाला है। बहरहाल चेंजेस क्या आए हैं, चेंजेस के रूप में अगर हम देखें तो सबसे पहले तो याद रखिएगा, जैसा कि मैंने ऑलरेडी बताया, ओल्ड tax regime को टच भी नहीं करा गया है। जो हमारा कंसेशनल या new tax regime है तीन लाख वाला, उसी में चेंजेस हुए हैं। और चेंजेस किस तरीके से हुए हैं, जो अब आपका स्लैब रेट लागू होगा वो जीरो से थ्री नील, Three to seven five, seven to ten आपका ten percent, ten to twelve आपका फिफ्टीन परसेंट, उसके बाद बीस परसेंट और पंद्रह लाख से ऊपर तीस परसेंट। यूजुअली पंद्रह लाख तक ही आपका जो कंसेशनल रेट है वो मिलेगा, पंद्रह लाख के बाद थर्टी परसेंट एप्लीकेबल होगा। लेकिन चेंजेस क्या हुए हैं, ये वाला तो एज इट इज है पहले की तरह, जीरो से थ्री पर कोई tax नहीं देना। लेकिन इसके अलावा यहां पर जो ये वाला स्लैब पहले थ्री टू सिक्स हुआ करता था, अब उसको थ्री टू सेवन कर दिया है। यहां पर एक लाख रुपए की इनकम जो छह से सात लाख वाली है, जो पहले आपकी दस परसेंट के अंदर आती थी, वो अब ऑब्वियसली आपकी आएगी पांच परसेंट के अंदर। तो यहां पे tax में सीधा सीधा पांच हजार रुपए की बचत जो है वो एक पर्टिकुलर असेसी को देखने को मिलेगी। साथ ही जो अगली है आपकी सेवन टू टेन की तरफ अगर हम जाते हैं तो यहां पर भी आपका टेन परसेंट हो गया, पहले नौ लाख तक टेन परसेंट था, अब दस लाख तक हो गया। तो ये जो एक लाख का अगला पांच परसेंट का बेनिफिट है ये भी देखने को मिलेगा असेसी को। तो देखा जाए तो ओवरऑल यहां पर हमें इतना ज्यादा, मतलब अगर देखा जाए कि एक पर्टिकुलर असेसी को क्या कोई बहुत ज्यादा बेनिफिट हुआ, तो ऐसा नहीं है। सिर्फ यहां पर tax रेट को थोड़ा बहुत शफल करा गया है और वहां पर जो आपकी परसेंटेज है ऑलमोस्ट सेम रखी है। अब कई बार ये कहने को आप कह सकते हो कि सर अगर परसेंटेज परसेंटेज उतनी ही रखी है और स्लैब रेट को बढ़ाया तो बेनिफिट तो हुआ है ना। लेकिन यार अगर इसको हम प्रैक्टिकली देखें, यहां पर जिस पर्टिकुलर असेसी की इनकम पंद्रह लाख रुपए है, अगर पंद्रह लाख रुपए पर आप इस वाले पैटर्न से tax निकालेंगे और इस वाले पैटर्न से tax निकालेंगे तो साढ़े सत्रह हजार रुपए का फायदा आपको नजर आएगा स्टैंडर्ड डिडक्शन को जोड़ के। लेकिन क्या जिसकी इनकम पंद्रह लाख रुपए है उसको साढ़े सत्रह हजार रुपए का एक बेनिफिट देना, मंथली डेढ़ हजार रुपए का लगभग बेनिफिट देना, एक बहुत अच्छा tax इंडिकेटर नहीं है कि मुझे कोई बेनिफिट मिला। सो, सिर्फ बस ये कह सकते हैं कि स्लैब रेट चेंज हुए हैं, फाइनेंशियल बेनिफिट ना के बराबर है इस पर्टिकुलर चेंज की तरफ से। ओके, तो ये एक पहली चीज जो हमें देखनी है कि हमारे जो tax रेट्स हैं वो चेंज हुए हैं। दूसरा, इसमें जो मेन चीज ये दोस्तों आई है, स्टैंडर्ड डिडक्शन जो हमें ओल्ड में भी मिलती थी और न्यू tax regime में मिलती थी, वो आपकी पहले थी पचास हजार रुपए और उसको बढ़ाकर अब पिछहत्तर हजार रुपए कर दिया गया। स्टैंडर्ड डिडक्शन जो यूजुअली हमारी सैलरीड पर्सन को, पेंशनर को मिलती है, वो डेफिनेटली पचास हजार से बढ़ाकर सेवेंटी फाइव थाउजेंड कर दी गई है। लेकिन इसमें साफ-साफ एक चीज बोली गई है कि ये जो स्टैंडर्ड डिडक्शन है, मतलब इंक्रीज्ड स्टैंडर्ड डिडक्शन, ये ओल्ड tax regime पर लागू नहीं होगी। ओके, मैंने बोला ना कि ओल्ड tax regime को बिल्कुल अनटच कर दिया है। ओके, तो वहां पर पचास हजार ही चलता रहेगा, जो इंक्रीज बेनिफिट है वो न्यू tax regime में आपको मिलेगा। साथ ही अगर आपको याद हो आप सेक्शन 80 के अंदर एनपीएस में कंट्रीब्यूट करते हैं तो उसकी डिडक्शन हमें मिलती है, बराबर। अब इस डिडक्शन में जो लिमिट है वो 10 और 14% होती है। यूजुअली एनपीएस में आप 10% ऑफ बेसिक सैलरी कंट्रीब्यूट कर सकते हो। 14% गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के था, उनको बेनिफिट होता था, अगर आप ज्यादा पैसा सेव करना चाहे तो कर सकते हैं। इस परसेंटेज को बढ़ाकर अब सेम कर दिया गया है। ओके, तो ये तो ऑब्वियसली दोनों में लागू होगा आपका, अगर हम ध्यान दें तो। <clears throat> सॉरी माफ कीजिएगा, ये हमारा बेसिकली जो ऑल्टरनेटिव tax regime उसी में फॉलो होगा कि भाई जो आपकी डिडक्शन पहले 10% थी उसे बढ़ाकर अब आप 17% जो है सॉरी माफ कीजिएगा 14% जो है वो क्लेम कर सकते हो। ओके, अच्छा दूसरा पीडीएफ दोस्तों इसकी पूरी की पूरी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो कुल मिलाकर सीधे सीधे अगर हम देखें तो तीन चेंज मुझे देखने को मिले। एक स्लैब रेट का मेरे पास चेंज आया है, दूसरा हमारा आया है स्टैंडर्ड डिडक्शन का, और तीसरा एनपीएस में कंट्रीब्यूशन का। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ये कुछ छोटे-छोटे चेंजेस अगर हम देखें, अगर हम ca, cma के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये बहुत बारीकी वाले पॉइंट हो गए, नॉर्मली कैलकुलेशन में इनको देखने को नहीं मिलता, लेकिन क्योंकि अमेंडमेंट का पार्ट है, चेंजेस का पार्ट है, तो मैंने इसको यहां पर शो करा है। ओके, यहां पर अगर हम ध्यान दें तो अगर कभी भी कोई भी इंप्लॉय कोई टीसीएस पे करता था तो वो टीडीएस के साथ एडजस्ट नहीं होता था, उनका सेट ऑफ अलाउड नहीं था। उसको अब उस सेट ऑफ को अब बेसिकली अलाउड कर दिया है कि आप उसको सेट ऑफ कर सकते हैं। इमेज पहले हम आपसे पैसा लेते थे फिर वापस करते थे, लेकिन अब ले ही नहीं रहे, सेट ऑफ कर लीजिए, ठीक है। दूसरा, फॉरेन एसेट्स को लेकर रिपोर्टिंग करनी होती थी। अगर आपकी कोई भी फॉरेन कंट्री में कोई एसेट है तो गवर्नमेंट अपनी रिटर्न के थ्रू आपको बताना होता था कि भाई मेरी क्या इन्वेस्टमेंट्स हैं, क्या फॉरेन एसेट्स हैं। पहले लिमिट 10 लाख की थी, मैं 10 लाख से कम है तो बताने की कोई जरूरत नहीं है, आपकी कोई गलती नहीं मानी जाएगी, कानून का कोई उल्लंघन नहीं माना जाएगा। हाँ, 10 लाख से ऊपर है तो आपको बताना पड़ेगा। ये लिमिट बढ़ाकर अब आपकी 20 लाख कर दी गई है, तो 20 लाख तक अगर आपकी फॉरेन एसेट है और आपने नहीं भी बताया तो इट्स ओके, लेकिन हाँ उससे ऊपर है तो आपका ऑब्लिगेशन है, आपको बताया जाए, आपको बताना चाहिए गवर्नमेंट को। वेल, सबसे ज्यादा जो मैटर ऑफ डिस्कशन रहा कल के बजट में वो था हमारा कैपिटल गेन का tax structure. जो मेजर चेंज हुआ है, मेजर डिस्कशन का पार्ट रहा, वो कैपिटल गेन का रहा। कैपिटल गेन जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे पास कोई कैपिटल एसेट है, गोल्ड है, ज्वेलरीज हैं, अदर रियल एस्टेट है, आपके लैंड एंड बिल्डिंग है, uh, आपके पास शेयर्स हैं, डिबेंचर्स हैं, बॉन्ड्स हैं, ये सारे के सारे कैपिटल एसेट होते हैं। हमारे income tax एक्ट के सेक्शन 2 के सबसेक्शन 14 में हमारे कैपिटल एसेट की प्रॉपर डेफिनेशन दे रखी है। ऑब्वियसली आप इनको बेचते हो, खरीदते हो, ऑब्वियसली बेचते हो तो capital Gain tax आपका अराइज होता है। अब हुआ क्या है, ये मैंने डिटेल में यहां पे लिखा, मैं इसको थोड़ा प्रॉपरली आपको एक्सप्लेन कर देता हूं कि what is, what are the indicators. जो करंट स्ट्रक्चर है, अगर मैं करंट स्ट्रक्चर की बात करूं, करंट के हिसाब से जो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होते हैं उन पर दो रेट अभी तक एप्लीकेबल होते थे, एक था 15% और एक स्लैब रेट का। स्लैब रेट मतलब नॉर्मल इनकम में ऐड हो जाएंगे और स्लैब रेट से कैलकुलेशन होगी, और लॉन्ग टर्म capital Gain होते थे और इसको भी दो पार्ट में डिवाइड करा गया था, एक 10% के हिसाब से टैक्सेबल होते थे और एक 20% के हिसाब से टैक्सेबल होते थे। ओके, ये सिंपल सा स्ट्रक्चर। ये यहां पर 15% वाले कौन से हैं? ये बेसिकली फाइनेंशियल एसेट्स हैं जो जिस पर एसटीटी हमारा अप्लाई होता है, और सेम यहां पर ये भी एसटीटी वाले होते थे। What are the changes? Changes क्या करे गए हैं मैं आपको बता देता हूं। ये 15% का रेट जो है उसको अब बढ़ा दिया गया है 20% की तरफ। पहले नॉर्मली जो शेयर्स वगैरह आप ट्रेड करते थे और वो आपने जल्दी खरीदे जल्दी बेचे टाइप करा, एक महीना दो महीने रखा बेच दिया, मतलब वो शॉर्ट टर्म हुआ करते थे, आप उन्हें सिर्फ 12 महीने से पहले ही बेच दिया करते थे होल्डिंग के बाद। तो वो पहले 15% के हिसाब से टैक्सेबल होते थे, अब वो बढ़कर 20% के हिसाब से टैक्सेबल होंगे। ये एसटीटी जो फाइनेंशियल कैपिटल एसेट्स हैं जिसमें शेयर्स म्यूचुअल फंड्स वगैरह आते हैं। ओके, बाकी इसके अलावा आप कुछ भी जमीन बेचो, गोल्ड बेचो, वो सारे के सारी अगर आपकी शॉर्ट टर्म है, 12 महीने के अंदर आपने खरीदी बेची है, तो उसमें कोई चेंज नहीं है, वो टोटल इनकम में ऐड होगा और नॉर्मल स्लैब रेट के हिसाब से कंप्यूटेशन होगी। ओके, तो ये चीज क्लियर है बिल्कुल, शॉर्ट टर्म 15 से 20 हो गया। और थोड़ा मैटर ऑफ डिस्कशन जो रहा वो यहां पर रहा, वो लॉन्ग टर्म capital गेन्स में रहा। हुआ ये है कि ये जो 10% का रेट है इसे बढ़ाकर 12.5% कर दिया गया है। ठीक है, 10% जो आपके financial assets, financial capital assets पे 10% के हिसाब से पहले टैक्सेबिलिटी होती थी, उसे अब बढ़ाकर 12.5% कर दिया गया है। इसको थोड़ा कंपनसेट करने के लिए गवर्नमेंट ने छोटी सी रेवड़ी दी है, वो ये है कि पहले अगर ये वाला एसटीटी वाला सेक्शन 112 ए, इसका एक्यूरेट सेक्शन जो है, उसमें अगर कोई भी आपको प्रॉफिट होता था तो वो 10% के हिसाब से टैक्सेबल होता था। लेकिन अगर वो प्रॉफिट आपका 1 लाख रुपए तक है तो उस पर tax नहीं लगता था। मतलब अगर आपका 2.5 लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ तो 1.5 लाख पर 10% tax लगता था, 5 लाख का हुआ तो 4 लाख पर 10% का tax लगता था। अब वो रेट कितना हो गया? 12.5%। बशर्त कि यहां पर ये छोटा सा बेनिफिट दिया है, बहुत मामूली सा, कि जो tax free long term capital gain होगा वो ये वाला, वो 1.25 का होगा। मतलब अगर 5 लाख का आपका लॉन्ग टर्म capital Gain हुआ है तो 12.5% के हिसाब से tax लगेगा। किस पर? 5 लाख में से ये अमाउंट आप घटा देंगे, 3,75,000 पर 12.5% लगेगा, बराबर। एंड यस, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो रही वो ये कि ये जो 20% का आपका लॉन्ग टर्म capital Gain लगा करता था, स्पेशली जमीन, गोल्ड इसके अंदर आते हैं, रियल एस्टेट वगैरह आपने एक लंबे पीरियड के लिए होल्ड करी फिर उसको बेचा, गोल्ड आपने एक लंबे पीरियड के लिए होल्ड करा फिर उसको बेचा, तो 20% के अंदर वो टैक्सेबल होता था। <clears throat> अब इसको घटाकर भी साढ़े बारह परसेंट कर दिया गया है। कुल मिलाकर बात यह है कि overall long term capital gain पर अब एक सिंगल रेट है, दैट इज व्हाट साढ़े बारह परसेंट, दैट इज व्हाट साढ़े बारह परसेंट। और कमाल की बात, सबसे इंटरेस्टिंग बात यह हुई है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स को indexation का बेनिफिट मिलता था कॉस्ट पे। मान लीजिए दस लाख, दस साल पहले आपने दस लाख की एक एसेट खरीदी और आज आपने उसको अस्सी लाख में बेचा, ठीक है, आपने दस की खरीदी थी, आपने उसको अस्सी में बेचा, तो आपका प्रॉफिट कितना हुआ? सत्तर लाख। नहीं, गवर्नमेंट कहती थी इस वैल्यू को इन्फ्लेट कर लो इन्फ्लेशन रेट के साथ, मान लो अट्ठारह लाख रुपए हुई तो सत्तर नहीं सिक्सटी टू पर tax लगेगा। ओके, गवर्नमेंट ने लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स में जो indexation का बेनिफिट मिलता है उसको कंप्लीटली मना कर दिया कि अब से indexation लागू नहीं होगी। ये इन्फ्लेशन का indexation का झंझट हम हटा रहे हैं और शायद इसी चीज का बेनिफिट देने के लिए गवर्नमेंट ने सोचा कि जो बीस परसेंट वाला रेट है उसको साढ़े बारह परसेंट कर दो। ये देखा जाए तो फायदेमंद ही है। यूजुअली जो लोग ये कहते हैं कि जी हमने एसेट खरीदी लेकिन उसकी वैल्यू में ग्रोथ नहीं और हमें नुकसान में या कम वैल्यू में बेचनी पड़ रही है, उनके लिए यह बुरा है। सरकार ये चाहती है एसेट आपकी वैल्यू बढ़ी है, खूब प्रॉपर्टी के दाम, गोल्ड के दाम बढ़े हैं, बेचो, लेकिन उसमें पैसा छुपाओ मत ना। आप उसमें दो नंबर से ब्लैक में पैसा मत लो, व्हाइट लो और गवर्नमेंट को शो करो। Tax ज्यादा लगेगा, अरे हमने tax कम कर दिया, बीस से साढ़े बारह परसेंट कर दिया। तो कुल मिलाकर ऐसा मुझे लगता है कि व्हाइट ट्रांजैक्शन को बढ़ाने का ये एक जरिया है कि भाई tax रेट कम कर दिए, indexation से आपको इतना कोई फायदा नहीं हो रहा, तो सीधी सी बात है व्हाइट में पेमेंट लीजिए। और अगर नॉर्मली आप देखो, अगर आप इनकम में देखो पंद्रह लाख के बाद ही तीस परसेंट का tax लग जा रहा है, तो किसी प्रॉपर्टी को बेचने पर अगर पचास लाख का मुनाफा आपको हुआ है तो हम तीस परसेंट नहीं मांग रहे भैया, हम बीस भी नहीं मांग रहे, तो साढ़े बारह परसेंट मांग रहे हैं। तो सिंपल सा tax अपना पे करो और खुश रहो, शांति से रहो। तो कुल मिलाकर कैपिटल गेन की ओवरऑल ये कहानी है। आइए इसको यहां पर जरा एक बार देख लेते हैं। जैसा मैंने बताया कि भाई करंटली जो आपके शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है वो पंद्रह परसेंट और स्लैब रेट के हिसाब से लगते थे, अब और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन दस और बीस के हिसाब से लगते थे। ओके, क्या चेंज हुआ है? शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पंद्रह से बीस कर दिए हैं, पंद्रह परसेंट से बढ़ाकर बीस परसेंट कर दिए हैं सेक्शन वन वन ए यानी कि एसटीटी वाले, मतलब आपकी फाइनेंशियल कैपिटल एसेट्स। और जो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है, हाँ बाकी तो स्लैब रेट वाला हो गया, और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का अब सीधा सीधा एक ही रेट है, दैट इज व्हाट 12.5%, बराबर। हाँ जी, और ये obviously with the immediate effect ये आपके लागू हुए हैं ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई से, जो, जो हमारी बजट की डेट रही है।
इसके अलावा जो एक और मैटर ऑफ डिस्कशन है, हाँ ये ध्यान दीजिए, यहाँ पे मैंने indexation का आपको ऑलरेडी बता दिया कि indexation अलाउड नहीं होगा। हालाँकि इसमें गवर्नमेंट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्लियर करा है कि अगर किसी की प्रॉपर्टी one four one four two thousand one से पहले की है तो उस पे वो indexation दे रहे हैं। इस पे और क्लैरिटी अभी कुछ समय बाद और ज्यादा आ जाएगी, उस पे indexation मिलेगा। लेकिन यूजुअली पिछले 20-25 सालों में अगर किसी ने प्रॉपर्टी खरीदी है, मतलब इस डेट के बाद या इस डेट पर या इसके बाद खरीदी है, तो indexation को मना कर दिया गया है। हाँ, एक और मैटर ऑफ डिस्कशन जो रहा वो होल्डिंग पीरियड का रहा। मैं आपको बोल तो रहा हूँ short term capital assets, capital gain या लॉन्ग टर्म capital गेन। तो शॉर्ट टर्म capital गेन किस पे होता है? उस एसेट पर जो शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट है, जो छोटे टाइम के लिए आपने होल्ड करी है। लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट लंबे टाइम की होती है। करंटली आज के टाइम पे शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म को क्लासिफाई करने के तीन तरीके हैं, 12 महीने का समय, 24 महीने का समय और 36 महीने का समय। ये तीन समय हैं। 12 महीने में वही फाइनेंशियल एसेट्स आती हैं, एसटीटी वाली, शेयर्स वगैरह, लिस्टेड सिक्योरिटीज बेसिकली, जिसमें अगर आपने 12 महीने तक होल्ड करा, 12 महीने से कम होल्ड करा तो शॉर्ट टर्म है, 12 महीने या उससे ज्यादा हो जाएँगे तो वो लॉन्ग टर्म है। 24 महीने में अगर हम देखें तो हमारे अनलिस्टेड शेयर्स आते हैं, मेनली इसमें इमूवेबल प्रॉपर्टी आती है, लैंड एंड बिल्डिंग। अगर लैंड बिल्डिंग रियल एस्टेट आपने दो महीने से, सॉरी, दो साल से कम के लिए होल्ड करें तो वो शॉर्ट टर्म होते हैं, उसके बाद लॉन्ग टर्म। इसके अलावा बाकी गोल्ड है, आपके अनलिस्टेड अदर सिक्योरिटीज हैं, वो सब 3 साल तक होल्ड करनी पड़ती है। लेकिन गवर्नमेंट ने अब इन तीन को हटाकर सिर्फ 2 महीने का समय जो है वो लगा दिया है, 12 महीने और 24 महीने, 12 महीने और 24 महीने। जो लिस्टेड सिक्योरिटीज हैं, again financial capital asset, STT वाली, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन tax वाली, उसका समय वही 12 महीने का है। इसके अलावा बाकी सारी एसेट्स को 12 महीने के होल्डिंग पीरियड में लेकर आ गए हैं। तो कहीं ना कहीं अगर हम देखें, जो बिल्कुल स्टार्टिंग में ही हमारी फाइनेंशियल, अ, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने बात बोली थी कि हम tax को सिंपल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, बेनिफिट दिया है नहीं दिया है वो अलग मैटर ऑफ डिस्कशन है, पर चीजों को काफी हद तक आसान कर दिया है। indexation हटा दिया, <coughs> जो tax रेट है वो पहले 4-5 थे उनको थोड़ा कम कर दिया। यहाँ पर जो एसेट्स की क्लासिफिकेशन थी वो 3 कैटेगरी में थी, उनको 2 में कर दिया। तो कहीं ना कहीं सिंपलर tax स्ट्रक्चर को क्रिएट करने के लिए बात करी गई है। और हाँ, जो ज्यादा मैटर ऑफ डिस्कशन रहा वो बेसिकली capital गेन taxation का रहा, जिसको लेकर कयास पहले से ही लग रहे थे, बजट से पहले लग रहे थे। ठीक है, तो ये दोस्तों मेजर अमेंडमेंट हुई। इसके अलावा टीडीएस में तो हम जानते ही हैं कि हर साल कुछ ना कुछ चेंजेस होते हैं, और इसमें अगर मैं टेबल डाल दी है आप ओवरव्यू कर सकते हैं, और काफी हद तक काफी अच्छे परसेंटेज के हिसाब से टीडीएस डिडक्शंस को कम करा गया है 5 से 2। स्पेशली अगर हम इंश्योरेंस कमीशन की बात करें, ये बहुत ज्यादा मैटर ऑफ डिस्कशन रहता था, वो 5% से 2% पर आ गया है।
और लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी जिसमें पाँच परसेंट टीडीएस कटता था, अब दो परसेंट ही कटेगा। तो ये आप देखेंगे। इसके अलावा फॉरेन कंपनीज के लिए भैया टेस्ला आ जाओ, माइक्रोसॉफ्ट आ जाओ, ठीक है, हमारे यहाँ पे आईफोन बना लो। आपको फॉरेन कंपनीज को इनवाइट भी तो करना है, कैसे इनवाइट करोगे जब उन्हें कुछ बेनिफिट दोगे? तो सबसे पहला बेनिफिट तो tax का ही आता है। तो फॉरेन कंपनीज पर जो चालीस परसेंट का tax रेट था उसको घटाकर थर्टी फाइव, अ, जो है वो करा गया है, ठीक है। और दैट्स इट, ये सारे के सारे प्रोविजंस हैं। हाँ, ये एक और चीज यहाँ पे एड ऑन करी गई, दैट इज विवाद से विश्वास तक। कुल मिलाकर जब आप tax नहीं भर रहे या आपके ऊपर स्क्रूटनी आती है, आपके ऊपर, अ, जो एक, अ, जो कंप्लायंस है फॉलो ना करने का इल्जाम लगता है, तो केसेस वगैरह चलते हैं। तो उनको सॉर्ट आउट करने के लिए पेनल्टी पीरियड उसको कम करा गया है, मतलब उसको बढ़ाया गया है, और आप पे जो, अ, फाइन्स वगैरह लगेंगे उनको भी कम करा गया है। तो उन सबको अपने मसलों को सेटल करने के लिए भी यहाँ पे काफी सारे चेंजेस हैं। एग्जाम में यूजुअली ये नहीं पूछे जाते, बट नॉलेज के लिए हमें मालूम होने चाहिए। ओके, तो ये बहरहाल हमारे सारे के सारे पॉइंट। इसके अलावा कोई भी क्वेरी, कोई डाउट है, आप इस नंबर पर भेज सकते हैं। डायरेक्ट tax को लेकर जो भी हमारे बेसिक, बेसिक कह लीजिए, ओवरऑल कह लीजिए, जो नेसेसरी है हमें मालूम होने चाहिए थे, वो हमने यहाँ पे कवर करे। इसके अलावा कोई भी क्वेरी डाउट हो तो प्लीज मेंशन करिएगा, एंड आप चाहे तो नंबर पर डायरेक्टली कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, प्लीज टेक केयर।